Hello friends, welcome in my youtube channel radiology technical. Friends, आज हम gastrointestinal tract barium study के बारे में बात करेंगे। वह gastrointestinal tract के एनाटॉमी की बात करेंगे, क्योंकि barium Study करने के लिए एनाटॉमी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो आइए जानते हैं gastrointestinal barium Study व उसके एनाटॉमी के बारे में। जीआई सीरीज के टू पार्ट होते हैं। फर्स्ट है अपर जीआई सीरीज, सेकंड है lower GI series. Upper GI series में इसोफेगस, स्टोमक, ड्यूडेनम व स्मॉल बोवेल या इंटेस्टाइन आते हैं। लोअर जीआई सीरीज में लार्ज बोवेल व रेक्टम आते हैं। अब बात करते हैं किस जीआई ट्रैक्ट के लिए कौन सी barium Study की जाती है। फर्स्ट है barium swallow, इसमें फेरिंग्स, इसोफेगस व प्रॉक्सिमल स्टोमक की स्टडी की जाती है। सेकंड है barium meal, इसमें स्टोमक व ड्यूडेनम की स्टडी की जाती है। थर्ड है barium follow through, barium follow through में स्मॉल बॉवेल व इलियोसिकल जंक्शन की स्टडी की जाती है। फोर्थ है barium enema, barium enema में लार्ज बॉवेल व रेक्टम की स्टडी की जाती है। अब बात करते हैं इसोफेगस के एनाटॉमी के बारे में। इसोफेगस फाइब्रोमस्कुलर ट्यूब होती है। इसोफेगस की लेंथ 25 सेंटीमीटर होती है। वह इसका लेवल सर्वाइकल 6 से थोरेसिक 11 तक होता है। इसोफेगस फूड को फेरिंग्स से स्टोमक तक ट्रांसपोर्ट करती है। इसोफेगस की फोर लेयर होती है। फर्स्ट है एडवेंटेसिया लेयर, यह इसोफेगस की सबसे आउटर लेयर होती है। सेकंड है मस्कल लेयर, थर्ड है सबम्यूकोसा लेयर, फोर्थ है म्यूकोसा लेयर। यह इसोफेगस की सबसे इनर लेयर होती है। इसोफेगस में टू स्फिंक्टर होते हैं। फर्स्ट है अपर इसोफेजियल स्फिंक्टर, यह फेरिंग्स व इसोफेगस के बीच में होता है। सेकंड है लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर, यह इसोफेगस व स्टोमक के बीच में होता है। यह स्फिंक्टर भोजन को वापस रिवर्स जाने से रोकते हैं। अब स्टोमक के एनाटॉमी के बारे में बात करते हैं। स्टोमक अपर एब्डोमेन के लेफ्ट साइड में होता है। यह इसोफेगस व ड्यूडेनम के बीच में होता है। यह फूड को इसोफेगस से रिसीव करता है। स्टोमक का शेप जे शेप होता है। स्टोमक के फोर पार्ट होते हैं। फर्स्ट है कार्डिया, यह थोरेसिक 11 लेवल पर होता है। यह फूड को इसोफेगस से रिसीव करता है। सेकंड है फंडस, यह गैस फिल्ड एरिया होता है। थर्ड है बॉडी, यह स्टोमक का लार्ज सेंट्रल पार्ट होता है। फोर्थ है पाइलोरस, यह स्टोमक व ड्यूडेनम को कनेक्ट करता है।
स्टोमक में टू कर्वेचर होते हैं। फर्स्ट है ग्रेटर कर्वेचर, सेकंड है लेजर कर्वेचर। वह स्टोमक में टू स्पिंटर भी होते हैं। फर्स्ट है एंटेरियर इसोफेगस स्पिंटर या कार्डियक स्पिंटर, सेकंड है पाइलोरिक स्पिंटर। अब बात करते हैं स्मॉल बोवेल या इंटेस्टाइन की एनाटॉमी के बारे में। यह स्टोमक व लार्ज बोवेल के बीच में होती है। इसके थ्री पार्ट होते हैं, duodenum, jejunum, ileum. Duodenum intestine का फर्स्ट पार्ट होता है, वह इसका शेप सी शेप होता है। यह पाइलोरस से कनेक्टेड रहता है। इसमें पेनक्रियाटिक व कॉमन बाइल डक्ट एंटर होती है। लार्ज बोवेल या इंटेस्टाइन, यह gastrointestinal tract का लास्ट पार्ट होता है। लार्ज बोवेल वाटर व इलेक्ट्रोलाइट्स को एब्जॉर्ब करता है। लार्ज बोवेल की लेंथ 1.5 मीटर होती है। लार्ज इंटेस्टाइन को फोर सेक्शन में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट है असेंडिंग कोलोन, सेकंड है ट्रांसवर्स कोलोन, थर्ड है डिसेंडिंग कोलोन, फोर्थ है sigmoid colon. Friends, gastrointestinal tract के barium Study में इंडिकेशन, कॉन्ट्रा इंडिकेशन, इक्विपमेंट व barium Study के प्रोसीजर के बारे में विस्तार से नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। सो friends, आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर व सब्सक्राइब ज़रूर करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आने वाले मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।